हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा सिस्टम सेटिंग के बारे में। सिस्टम सेटिंग क्या होती है? सबसे पहले हम यहाँ पे सेटिंग में जाते हैं, इस पॉइंट पे। जब हम यहाँ पे जाते हैं तो यहाँ हम देखते हैं कि सिस्टम सेटिंग लिखा हुआ है। इस पे हम जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये ऑप्शन आपके सामने निकल के आ जाते हैं। ये देखिए, सारे ऑप्शन आपके सामने निकल के आ गए हैं। सबसे पहले इसमें आता है एप्लीकेशन। एप्लीकेशन में जाने पे क्या देखते हैं हम, ये प्लेबैक सेटिंग है आपकी। प्लेबैक सेटिंग में क्या है आपका, stop playback and frame drop है। अगर हम इस पे क्लिक कर देते हैं इस ऑप्शन पे, तो ये आपके फ्रेम ऑटोमेटिक ड्रॉप कर देगा। उसके बाद इसकी बफर जो साइज़ है वो सेम ही रहता है। बफर फ्रेम बिफोर प्लेबैक से फाइव फ्रेम लिखा बाय डिफ़ॉल्ट आया हुआ है यहाँ पे, तो वो भी सेम रहेगा। इसको हम हटा देते हैं। उसके बाद आता है आपका कैप्चर। कैप्चर में हम क्या देखते हैं, हमारा मार्जिन का साइज़ जो दिया हुआ है इन्होंने दो फ्रेम का दिया हुआ है, कंफर्म दे रखा है, इसके बाद कंफर्म फाइल नेम दे रखा है। तो ये जितनी भी सेटिंग है आपकी सेम एज इट इज़ रहेगी हमारी, इसमें हमें कुछ छेड़खानी नहीं करनी है। ऐड मार्कर अगर आप करना चाहते हैं तो मार्कर कर सकते हैं, लेकिन उसको भी हमें हटा देना चाहिए। उसके बाद आता है आपका रेंडर। रेंडर में क्या है, हमारे जो यहाँ पे फ़िल्टर्स दिए हुए हैं, इस टाइप के जो यहाँ पे फ़िल्टर्स दिए होते हैं, तो दोस्तों आपके किसी भी फ़िल्टर में अगर प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए आप ये ज़रूर देखें कि आपका इस पे क्लिक है या नहीं है रेंडर फाइल्स में। इसमें की फ्रेम भी आपके अगर अगर सपोज कि ट्रांसपेरेंसी आपकी नहीं चल रही है या ट्रांजैक्शन आपका काम नहीं कर रहा है, तो उसके लिए आपको इन फ्रेम पे क्लिक करना पड़ेगा और इसकी सेटिंग चेक करनी पड़ेगी। ये आप ज़रूर देखें और इसको भूलें नहीं। उसके बाद आता है आपका प्रोफाइल। ये प्रोफाइल आ गया है। जब हम शुरू में हम सिस्टम ओपन करते हैं तो EDIUS ओपन करने के बाद हमारे को ये शो करता है आइकॉन। आइकॉन शो करने के लिए अगर हम चाहते हैं इसका आइकॉन चेंज करना, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, न्यू प्रोफाइल करेंगे। न्यू प्रोफाइल में करने के बाद में ये देखिए इस पे चेंज आइकॉन का यहाँ पे ऑप्शन आता है। इस पॉइंट पे यहाँ पे क्या करना है, आपने चेंज आइकॉन कर देते हैं और हम ये आइकॉन आपका रख लेते हैं। अभी हमारा क्या है, ये आइकॉन है।
ये देखिए ये वाला आइकॉन हमारा है और अभी करंट टाइम पे हम इस आइकॉन को उठा लेते हैं। ये सब फाइलें जो हैं आपकी पीएसडी हैं, तो इन फाइलों को हम ये देखिए ओके करके इसको ओके कर देते हैं और इसको भी हम यहाँ पे नाम दे देंगे निखिल और इसको हम ओके कर देंगे। ये देखिए आपका चेंज आइकॉन हो गया है और आप इस आइकॉन को चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं और इसको रख सकते हैं। अभी फ़िलहाल मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ, ये देखिए। उसके बाद आता है आपका प्रोजेक्ट प्रेजेंट। प्रोजेक्ट प्रेजेंट आपका क्या चल रहा है अभी? प्रेजेंट लिस्ट में जो आपके हैं ये हैं एच डी फॉर्मेट में, जितने भी प्रोजेक्ट हैं वो एच डी फॉर्मेट में हैं ये सारे के सारे। तो आपको ये बताएगा कि आप किस चीज़ में वर्क कर रहे हैं या काम कर रहे हैं। तो 1920 बाई 1080 में आप काम कर रहे हैं तो ये प्रोजेक्ट आपकी सेटिंग बता रहा है। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा डिवाइस प्रेजेंट। डिवाइस हमारी कुछ नहीं है अभी। Present generic O H C I output हमारा चल रहा है, तो ये सिस्टम सेटिंग आपको बता रहा है। उसके बाद इंपोर्ट एक्सपोर्ट इंफॉर्मेशन आपको बता रहा है, ये आपकी सेम रहेगी। और उसके बाद ऑडियो सेटिंग आपकी सेट फाइल नेम ऑटोमेटिकली इस पर लिखा आया हुआ है। अगर हम इसको यहाँ से कर देते हैं तो ये आपसे नाम पूछेगा, और अगर इसको हम इस टाइप से यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका नॉर्मली यही रहेगा same by default. Still image, still image के लिए क्या करना है हमने कि कैप्चर फील्ड में फ्रेम बाय फ्रेम चलता है ये, इसलिए इसको फ्रेम पे ही रहने देंगे। Upper field lower field same ऐसे ही रहता है। और फाइल टाइप आपका इसमें विंडोज़ दिया हुआ है, आप चाहें तो टीजीए डाल सकते हैं या जेपैग डाल सकते हैं या टिफ डाल सकते हैं, जो बाय डिफ़ॉल्ट आपका उठाएगा। तो लेकिन हम इसमें भी आपका बीएमपी कर देते हैं जो कि इसका बाय डिफ़ॉल्ट है। आप चाहें तो यहाँ से नॉर्मली फाइल से नेम चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद आता है आपका जिप फॉर्मेट। सोर्स फोल्डर, अभी जिप फॉर्मेट हमारे पास में नहीं है तो सोर्स फोल्डर आपका जिप फॉर्मेट भी रह सकता है। जी एफ एक्स ये सर्वर के थ्रू आपका काम करता है। इन्फिनिटी में सोर्स फोल्डर होता है जो सेम एज इट इज़ रहता है। उसके बाद ये आपका सर्वर से लिंक होता है एफ टी पी सर्वर के थ्रू। एमपेग फाइल जो होती है आपकी सेम यही सेटिंग रहती है। इसके बाद आपका एफ टी पी सर्वर है। जब हम न्यूज़ चैनल में काम करते हैं तो एफ टी पी सर्वर का यूज करते हैं, फाइल का यूज करते हैं। और इसमें जो इसकी सेटिंग रखते हैं हमेशा हाई रहती है। आप चाहें तो मिडिल भी रख सकते हैं और लो भी रख सकते हैं।
इसके बाद आता है आपका ब्राउज़र, ब्राउज़र भी आपका सेम रहेगा। ये removal media, X D cam, X D cam का यूज भी सर्वर के ही थ्रू हमारा होता है और इंपोर्ट और एक्सपोर्ट सारा एक्स डी कैम अगर आप यूज करते हैं तो उसका यूज भी आपका एक्स डी कैम के थ्रू होगा। इफ़ेक्ट, इफ़ेक्ट में क्या देखते हैं हम, ये आपका इफ़ेक्ट ऑप्शन आ गए हैं। यहाँ पे अगर आप आफ्टर इफ़ेक्ट के प्लगइन्स जो आते हैं जिससे कि हम वीडियो को इंपोर्ट कर सकते हैं आफ्टर इफ़ेक्ट की वीडियो को EDIUS में, तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि हम उसके प्लगइन्स को यूज करें और प्लगइन्स को यूज करने के बाद हम यहाँ पे चाहें तो सर्च कर सकते हैं और देख सकते हैं। उसके बाद वी एस टी प्लगइन्स हैं, ब्रिज हैं, जो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और यहाँ से ऐड कर सकते हैं। ये आपकी डेस्टिनेशन आ गई है जहाँ से आपने सोर्स लेना है। अगर प्लगइन्स यहाँ पे होंगे आपके तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, ये सारे प्लगइन्स आप ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी सेटिंग आपकी एज इट इज़ रहेगी, इसलिए आप चाहें तो सिर्फ प्लेबैक सेटिंग का यूज कर सकते हैं इसमें, जिसमें कि आपको प्रॉब्लम ना हो और अपनी सेटिंग चेक कर सकते हैं और अपना आइकॉन चेक कर सकते हैं। तो ज़्यादातर इसमें इसका मोड का यही यूज होता है सिस्टम सेटिंग में। तो फ्रेंड्स, आगे मैं आपको बताता रहूँगा और सिखाता रहूँगा। देखते रहिए मेरे ट्यूटोरियल्स और सीखते रहिए।